जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के कुछ सैनिक समाचार है जो मैं आपको देना चाहूंगा। चलते हैं पहले पॉइंट की तरफ। डीआर का एरियर 4% के हिसाब से एसबीआई बैंक, केनरा बैंक और इंडियन ओवरसीज बैंक ने पेंशनर्स को दिया है। दोस्तों पहले केनरा बैंक ने, फिर इंडियन ओवरसीज बैंक ने पेंशनर्स को डीआर का एरियर दिया, लेकिन कल एसबीआई बैंक ने भी पेंशनर्स को डीआर का एरियर दे दिया है 4% के हिसाब से, जो 38 से 42% हुआ था। बाकी जो अदर बैंक हैं जिन्होंने अभी तक पे नहीं किया डीआर का एरियर या फिर Sparsh है, वो भी जल्दी ही पेंशनर्स को डीआर का एरियर दे देंगे, तो थोड़ा सा यहां पे आप वेट कर लीजिए। दूसरा पॉइंट देखिए, पीएनबी ने भेजा पेंशनर्स के पास एक मैसेज। दोस्तों कल पीएनबी बैंक ने पेंशनर्स के फोन पर एक मैसेज भेजा और दोस्तों इस मैसेज को लेकर काफी पेंशनर्स परेशान थे। मैसेज क्या था? For timely release of OROP arrear you are requested to visit your branch with a copy of original Ppo. यानी आपको OROP Arrear है वो टाइम पर मिल जाए, इसके लिए आप अपने ओरिजिनल Ppo के साथ ब्रांच में आइए, पीएनबी बैंक आइए। जैसे ही ये मैसेज आया उसके बाद काफी पेंशनर्स बैंक चले गए अपने ओरिजिनल Ppo के साथ और साथ में उन्होंने एक कॉपी भी रख ली। लेकिन जब वहां पे पूछा गया पेंशनर्स द्वारा बैंक के जो कर्मचारी थे कि ये मैसेज क्या है, तो दोस्तों वहां के जो कर्मचारी थे वो कह रहे हमें नहीं पता इसके बारे में, पता नहीं कहां से आ गया आपके पास ये मैसेज। लेकिन दोस्तों ये जो मैसेज है ये एक ट्रिगर्ड मैसेज है, यानी गलती से ये आपके फोन पे आ गया मैसेज, क्योंकि पीएनबी वाले बोल रहे हैं कि हमें नहीं पता इसके बारे में कि ये मैसेज कहां से आया है। क्योंकि दोस्तों जो आपको OROP 2 का एरियर है, जो भी आपकी बढ़ी हुई pension है वो ऑटोमेटिकली रिवाइज होगी, उसमें हर एक पेंशनर्स को बैंक जाने की जरूरत नहीं है, ना ही कोई Ppo देने की जरूरत है, ना ही कोई ओरिजिनल Ppo या फिर डुप्लीकेट कॉपी Ppo, वो आपको देने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली आपकी pension रिवाइज हो रही है। चाहे तो आप किसी दूसरे बैंक का भी उदाहरण ले सकते हैं। इंडिविजुअली पेंशनर बैंक नहीं जा रहा है कुछ भी देने, ऑटोमेटिकली सारा आपका काम होगा। तो एक ये ट्रिगर मैसेज है, अगर आप चले गए हैं बैंक पूछने इस मैसेज के बारे में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जा सकते हैं, पूछ सकते हैं। लेकिन ज्यादातर जो वहां के कर्मचारी हैं उन्हें भी नहीं पता इसके बारे में। एक दो कर्मचारी थे जिन्होंने बोला कि आप अपने ओरिजिनल Ppo की एक फोटोकॉपी हमें दे दीजिए, वो हम सीपीपीसी भेज देंगे अपने रिकॉर्ड के लिए। वैसे दोस्तों बैंकों के पास हर एक कॉपी होती है पेंशनर के रिकॉर्ड की, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि इसकी वजह से आपको OROP 2 का एरियर नहीं मिलेगा या आपको बढ़ी हुई pension नहीं मिलेगी। अगर आप नहीं भी जाते तब भी आपको मिल जाएगी pension बढ़ी हुई, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों अब तीसरा पॉइंट देखिए, मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने एक लेटर लिखा है सभी पेंशनर्स को कोट करते हुए। दोस्तों मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने एक लेटर कोट किया है पेंशनर्स के लिए।
क्या लिखा है उसमें? अगर भारत सरकार 30 अप्रैल तक फैमिली पेंशनर्स या फिर गैलेंट्री अवार्ड विनर्स को एरियर नहीं देती तो पेंशनर्स आईईएसएम की टीम को सूचित कीजिए। जैसा आपको पता है सुप्रीम कोर्ट का आदेश था, जो 20 मार्च का जो आदेश था, सुप्रीम कोर्ट ने भारत सरकार को आदेश दिए थे कि जितने भी गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं या फिर जो फैमिली पेंशनर्स हैं उनको आप 30 अप्रैल तक पूरा एरियर पे करें। तो दोस्तों 30 अप्रैल नजदीक आ रही है, तो इसके बीच में अगर 30 अप्रैल तक भारत सरकार फैमिली पेंशनर्स को, गैलेंट्री अवार्ड विनर्स को एरियर नहीं देती तो दोस्तों फिर आप रिपोर्ट कर सकते हैं आईईएसएम की टीम को, मेजर जनरल सतबीर सिंह जी को। मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने अपनी ईमेल आईडी भी दे रखी है और फोन नंबर भी दे रखा है व्हाट्सएप का। तो अगर आपका एरियर 30 अप्रैल तक, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो फैमिली पेंशनर्स हैं और जो गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं, अगर उनका 30 अप्रैल तक ना एरियर आता है ना ही बढ़ी हुई pension आती है, तो डायरेक्टली आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आईईएसएम की टीम से। उसके बाद आईईएसएम की टीम आगे की कार्रवाई करेगी 30 अप्रैल के बाद कि उन्हें क्या करना है भारत सरकार के अगेंस्ट। दोस्तों ये मैंने आपको समझा दिया, आईएसएम की टीम अपनी तरफ से आगे की कार्रवाई करेगी। तो आप जितने भी फैमिली पेंशनर्स हैं, गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको एरियर नहीं मिलता। अगला पॉइंट देखिए, अप्रैल की pension 42% डीआर के साथ आएगी। जैसा आपको पता है काफी पेंशनर्स को, फैमिली पेंशनर्स को डीआर का एरियर मिल गया है 3 महीने का, जनवरी फरवरी मार्च का। तो अब आपकी pension जो अप्रैल की है वो आपको बढ़कर मिलेगी। कितने परसेंट के हिसाब से? डीआर 42% के हिसाब से। तो जब आएगी आप चेक कर सकते हैं। अगला पॉइंट समझते हैं, पांचवा पॉइंट देखिए, 2006 के बाद आए डिफेंस पेंशनर्स अगर MACP के लिए एलिजिबल हैं और जिन्हें MACP नहीं मिली वो पेंशनर्स अपने रिकॉर्ड से संपर्क करिए। दोस्तों बहुत से पेंशनर्स हैं जो 2006 के बाद आए हैं लेकिन अभी भी उन्हें एसीपी MACP नहीं मिली। मान लेते हैं अगर कोई सिपाही है जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस 16 साल से ऊपर है तो उसे हवलदार की pension नहीं मिल रही। मान लेते हैं कोई नायक है जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस 16 से ऊपर है तो उसे भी हवलदार की pension नहीं मिल रही, यानी इनको MACP मिलेगी, इनको हवलदार की pension मिलेगी। तो ऐसे बहुत से पेंशनर्स हैं जो अभी तक छूट रहे हैं। ऐसी जो हवलदार 24 साल से ऊपर है तो उनको नायब सूबेदार की pension मिलेगी, उनको भी एक MACP मिलेगी। तो ऐसे भी पेंशनर्स हैं जिनको नायब सूबेदार की pension नहीं मिली जो 2006 के बाद आए हैं। तो अगर आपको भी MACP एसीपी नहीं मिली, आप भी छूटे हुए हैं, तो दोस्तों आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं अपने रिकॉर्ड ऑफिस से। और जिनका Sparsh में माइग्रेशन हो गया वो डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे Sparsh के थ्रू।
तो दोस्तों ये मैंने आपको समझाया। दोस्तों अगला पॉइंट देखिए क्या लिखा है, पेंशनर्स के लिए कम्यूटेशन रिस्टोर का पीरियड अभी 15 साल का रहेगा केंद्रीय pension भोगी के लिए। अभी सरकार का कोई प्लान नहीं है इसे कम करके 12 साल करने का। दोस्तों काफी सोशल मीडिया पे ये बात छा रखी है कि भारत सरकार यहाँ पे कम्यूटेशन रिस्टोरेशन का जो पीरियड है वो 15 साल से घटाकर 12 साल कर देगी। अभी ये हर एक पेंशनर्स के लिए नहीं हुआ है, अभी इसमें टाइम लगेगा, अभी इतनी जल्दी भारत सरकार नहीं करेगी। तो दोस्तों ये मैंने आपको एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दी कि जो अभी कम्यूटेशन रिस्टोरेशन का जो पीरियड है वो अभी 15 साल का ही है, अभी ये कम नहीं हुआ है। अभी इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़े और डॉक्यूमेंटेशन बनाए जाएंगे और इंफॉर्मेशन मांगी जाएंगी डिपार्टमेंट के थ्रू, थोड़ा सा यहाँ पे और टाइम लगेगा, अभी इतनी जल्दी ये काम नहीं होगा। अगला पॉइंट समझते हैं, पेंशनर्स को एडिशनल pension 65 पर 5%, 70 पर 10%, 75 पर 15% देने का सरकार का अभी कोई प्लान नहीं है और ना ही सरकार अभी इस पर विचार कर रही है। बिल्कुल दोस्तों, जो एडिशनल pension है, काफी सोशल मीडिया पे ये बात छा रखी है कि जल्दी ही सरकार 65 पे 5%, 70 पे 10%, 75 पे 15% एडिशनल pension कर देगी पेंशनर्स के लिए। दोस्तों इस पे जो पार्लियामेंट्री कमेटी ने जो इसकी रिपोर्ट उठाई थी ये मांग करने की, ये दोस्तों नकार दी गई थी भारत सरकार द्वारा कि अभी इस पर कोई विचार नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अभी सरकार का कोई विचार नहीं है कि एडिशनल pension इस तरीके से करे कि आपको 65 पे 5%, 70 पे 10%, 75 पे 15% दे। तो दोस्तों अभी सरकार इस पे विचार नहीं कर रही है। तो दोस्तों ये पॉइंट मैंने आपको समझाए हैं, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ पूछना हो तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.